नमस्कार दोस्तों, चलिए आज बनाते हैं ब्यूटीफुल सा car cake, birthday car cake है, जिसे मैंने होममेड प्रीमिक्स से मैंने ये बेस बना लिया है पहले। अब इसे मैं निकालूँगी। अच्छा ठंडा करने के बाद इसे मैं अब शेप दूँगी। अब देख सकते हैं मैंने चौकोन टिन में बनाया है। अब ज़्यादातर कंफर्टेबल रहता है, गोल वाला टिन में आप बनाओगे तो ज़्यादा अच्छे तरीके से ये शेप आता है। अब मैं इसे दो लेयर कट कर रही हूँ। व्हिप क्रीम को मैंने पहले से व्हिप करके रख लिया है। ऐसे देखिए, आप देख सकते हैं कितना जालीदार ये बना है होममेड प्रीमिक्स से। अब इसे मैं शुगर सिरप से इसे अच्छा सा सोक कर दूँगी। बहुत ज़रूरी है cake को शुगर सिरप से सोक करना। व्हिप क्रीम को मैंने व्हिप कर लिया है पहले, अब इसे अच्छा सा मैं फेंट ले रही हूँ। ये मैं दो फ्लेवर दूँगी, मैंगो और पाइनएप्पल का। व्हिप क्रीम को मैं इसमें फिल कर रही हूँ सबसे पहले। अब मैं क्रश यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो फ्रेश फ्रूट भी यूज़ कर सकते हैं, उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। ये मैं डाल रही हूँ मैंगो और पाइनएप्पल दोनों मिक्स करके ये फ्लेवर डाल रही हूँ। इसे अच्छा सा मिक्स कर देंगे चारों साइड से, बिल्कुल कहीं से भी इसे खाली नहीं छोड़ेंगे। बस इसे मैं अच्छा सा आइसिंग कर लूँगी। देखिए, आप देख सकते हैं सब तरफ़ से मैंने कितने अच्छे तरीके से पूरा व्हिप क्रीम को फिल किया है। अब इसमें मैं सेकेंड लेयर लगाऊँगी। cake का सेकेंड पार्ट को इसके ऊपर मैं लगा दूँगी। अब इसे अच्छा सा सेट कर लूँगी। अब देखिए मैं इसे कट कर रही हूँ तो साइड से आप अपने हिसाब से नाप लीजिएगा आपको जिस जैसा साइज़ चाहिए cake का। मैं देखिए दोनों तरफ़ से मैं बराबर कट कर रही हूँ। ऐसे मैं साइड में निकाल दूँगी। इसी से हम लोग कार का शेप देंगे। अब ऊपर मैं फिर से व्हिप क्रीम लगा रही हूँ। कम, बहुत ही कम मात्रा में लगाइएगा। क्रीम क्रीम ज़्यादा हो जाता तो भी अच्छा नहीं लगता खाने में। तो ये मेरा birthday cake का ऑर्डर था। बस इसे मैं अच्छा सा इसे मैं दोनों लेयर को रख के अब इसे मैं कट कर रही हूँ। इसे अच्छा सा शेप देंगे। अगर आपको ब्राउन पार्ट निकालना है, आप निकाल सकते हैं। सबको मैं अच्छा सा कट कर लूँगी शेप देते हुए। आप चाहे तो इसे थोड़ा देर के लिए आप इसे फ्रिज में रख के इसे सेट कर लीजिए, उसके बाद कटिंग करिए तो बिल्कुल भी ये हिलेगा नहीं, शेप ख़राब नहीं होगा, अच्छे से आप कटिंग कर सकते हैं। मैंने, मेरे पास टाइम कम था तो मैंने इसे फ्रिज में नहीं रखा। वैसे मैं तुरंत कट करने लगी तो इसे मुझे किसी का सहारा लेना पड़ा कि शेप ठीक से आए। अब मैं अच्छे से शेप दे दी हूँ। अब जितना उसका क्रीम था उसे मैं साइड से निकाल दूँगी। इसके बाद अच्छा शेप देने के बाद ही इसे फिर से आइसिंग करेंगे। सब तरफ़ से मैं कट कर रही हूँ, जैसे मुझे चाहिए कार शेप। अब देखिए, अब मैं बहुत पतले लेयर में लगा रही हूँ व्हिप क्रीम को।
देखिए, आप देख सकते हैं कितनी आसानी तरीके से ये शेप आ चुका है ना। सब तरफ़ से इसे व्हिप क्रीम से आइसिंग कर देंगे। अब मैं इसे cake बोर्ड में शिफ्ट कर रही हूँ और इसे मैं थोड़ी देर के लिए फ्रिज में एक घंटे के लिए इसे सेट करने के लिए मैं छोड़ दूँगी। उसके बाद इसे फाइनल टच देंगे। पूरा एक घंटा हो चुका है, एक घंटे के बाद मैंने इसे निकाल दिया है। अब इसे मैं शेप दे रही हूँ। देखिए मैंने इसके खिड़की का शेप, जो भी शेप मुझे देना है, इसे वाइट और रेड में मुझे बनाना है। सबको इसी तरह से मैं डिज़ाइन दे दे रही हूँ। मैं इसमें ले रही हूँ स्टार नोज़ल ले रही हूँ, स्टार बारीक वाला स्टार नोज़ल से मैं इसे इसका डिज़ाइन बना रही हूँ। सबसे पहले टॉप बनाऊँगी रेड कलर का। सबको मैं स्टार नोज़ल से अच्छा सा मैं टॉप को पूरा स्टार स्टार बना दे रही हूँ। बिल्कुल बारीक वाला नोज़ल मैंने यूज़ किया। आप अपने पसंद का कोई सा भी नोज़ल यूज़ कर सकते हो। देख सकते हो आप साइड में मैंने पूरा पार्ट को कवर कर दिया। वाइट में नोज़ल से वाइट वाला ही मैंने छोटा नोज़ल लिया है, उससे मैं शेप दे रही हूँ। मैंने इसमें ओरियो बिस्किट से इसका मैंने ये चक्के का जो पार्ट है उसे मैंने ओरियो बिस्किट यूज़ किया है। अब देख सकते हो सबको मैंने रेड और वाइट से अच्छा सा फिल कर दिया। डिज़ाइन बहुत ही सुंदर बना था। कलर लाइट के कारण थोड़ा सा आपको थोड़ा सा डल दिख रहा है, पर कलर बहुत ही सुंदर आया था। रेड और वाइट का कॉम्बिनेशन ऐसे भी बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए सब तरफ़ से मैंने इसे डिज़ाइन बना दिया है। अब इसके एक्स्ट्रा जो भी है मैं उसे पार्ट को निकाल दूँगी। अब मैं सबको गोल्डन डस्ट से डस्ट कर दे रही हूँ। डस्ट करने के बाद कांच, कार का जो डिज़ाइन है वो कंप्लीट हो चुका है। बिल्कुल थोड़ा सा बेसिक सा डिज़ाइन कहीं कहीं बचा है, उसे मैं थोड़ा सा फिल कर दूँगी और गोल्डन डस्ट को मैंने पूरे प्लेटफॉर्म में लगाया है। बहुत ही अच्छा शाइनिंग करता है। उसके बाद मैं इसे भी स्टार नोज़ल से डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। देखिए, बहुत ही सिंपल सा कार cake, birthday cake बन के रेडी है। आप इसी तरह से आप आइसिंग कर सकते हैं, इस तरह से आप डिज़ाइन दे सकते हैं अगर आपको बनाना हो तो कार cake कभी भी। कहीं कहीं मैं इसका थोड़ा बहुत डिज़ाइन मुझे लग रहा है कि मुझे अब ऐसा बना देना चाहिए तो मैं उसे फिल कर रही हूँ। देखिए, देख सकते हैं आप इतना बहुत ही कम समय में इतना सुंदर कार cake बन के रेडी है। मैं इसमें अभी थोड़ा देख लेती हूँ, उसके बाद मैं बर्थडे टैग लगा दूँगी। देख सकते हैं ब्यूटीफुल कार cake बन के रेडी है। देखिए बर्थडे टैग मैं इसमें बर्थडे टैग ऐड कर दी हूँ। चलिए आगे मैं और कोई अच्छी सी रेसिपी के साथ आप लोगों से।